नमस्कार दोस्तों, मैं मोहन वर्मा। दोस्तों, आज मैं एक ऐसा ट्रिक लाने वाला हूं जिसे देख करके आप अचंभित हो जाएंगे। दोस्तों, होता यूं है कि चीनी वाले प्रश्न में बहुत बार लोग मिस्टेक कर जाते हैं, उन्हें समझ में नहीं आता है यहाँ 20% वृद्धि करने कह रहा है, फिर कितना प्रतिशत हम कम करें। यहाँ वृद्धि और कम में लोग उलझ जाते हैं। मैं इस तरह के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए एक आसान तरीका लेके आया हूँ। इस तरीके से आप केवल चीनी वाले प्रश्नों का ही हल नहीं कर सकते हैं, इस तरह के अन्य प्रश्न जो हैं उनको भी आप आसानी से हल कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं इस ट्रिक के बारे में। यहाँ पर देखिए, सीधा सा लिखा हुआ है, यदि चीनी के मूल्य में 20% वृद्धि हो जाए। मान लीजिए कि अभी जो चीनी का दाम एक सौ रुपये था, अब ये चीनी मिलने लगा एक सौ बीस रुपये में। जो चीनी एक सौ रुपये केजी मिलता था, अब उस चीनी का दाम हो गया एक सौ बीस रुपये। दोस्तों, आपके पास सौ रुपये ही हैं और आप जब आप मार्केट जाएंगे तो अब एक केजी चीनी मिलेगा क्या? तो कितना खपत कम करना होगा, यानी कितनी चीनी हमको कम लेनी होगी जिसे कोई खर्च में इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़े, यानी खर्च बढ़े नहीं। तो इस तरह के प्रश्न के लिए क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको देखना है कि यहाँ पर वृद्धि हो रही है तो प्लस करना है, कमी हो रही है तो माइनस करना है। पहले भी मैं बताया था, तो यहाँ पर वृद्धि हो रही है तो जो कुछ हो रहा हो, वृद्धि या कमी, इसको आप यहाँ पर सीधे लिख देंगे। हो गया। अब नीचे में क्या लिखना है, सौ में से सौ में से यदि वृद्धि होगा तो जोड़ देना है, यदि कमी होगा तो घटा के लिखना है। यहाँ पर वृद्धि हो रही है तो सौ में बीस जोड़ देंगे, एक सौ बीस हो जाएगा, और प्रतिशत में लाना है इसलिए एक सौ से गुना कर दीजिए, आपका आंसर दोस्तों आ गया। अब इसी को हल कर देंगे, आपका आंसर आ गया। देख लीजिए, एक जीरो एक जीरो कट गया, ये हो गया सिक्स, ये फिर थ्री, ये फिफ्टी। अब इसको पचास को तीन से डिवाइड कर दीजिए, सोलह अड़तालीस, सोलह पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत आपका आंसर आ गया। है ना कमाल का ट्रिक्स दोस्तों। अभी और थोड़ा और आगे देखिए, मजा आ जाएगा। थोड़ा और आगे देखेंगे आपको मजा आएगा दोस्तों। देखिए यहाँ पर ध्यान रखने वाली बातें क्या है, कि वृद्धि हो रही है या कमी हो रही है। यहाँ पर ऊपर में जो लिखना है, वृद्धि हो या कमी हो, जो भी हो यहाँ ऊपर लिख देना है। लेकिन जब नीचे लिखते समय ध्यान रखना है, क्या रखना है कि 100 आपका इसको आधार मान लें, इसको आधार मान लें, और आपका जब कमी होगा तो 100 में घटाना है, वृद्धि होगा तो 100 में जोड़ देना है और 100 अपने मन से गुना कर देना है, आपका आंसर आ गया। दूसरा देखते हैं दोस्तों, देखिए यहाँ दूसरा प्रश्न में चीनी के मूल्य में 10% की कमी, 10% की कमी करना है, और या 10% की कमी हो गई, जो मूल्य आपका पहले 100 रुपये था अब 90 रुपये में मिलने लगा, यानी एक केजी का मूल्य आपका पहले 100 रुपये था, अब दा, दाम घट गया, दाम घट गया तो एक केजी का 90 रुपया लग रहा है। जब आप 100 रुपये लेके जाएंगे तो अब तो ज़्यादा एक, एक केजी से ज़्यादा चीनी मिलेगा, एक केजी से ज़्यादा मिलेगा ना। तो यहाँ पर करना क्या है कि हमको खपत में कितने प्रतिशत की वृद्धि कर दें कि इस मद पर कोई परिवर्तन नहीं हो, कितना प्रतिशत की वृद्धि कर दें। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले मैं बताया कि जो भी कमी हो आ, या अधिक हो, वृद्धि हो, उसे यहाँ पर आप लिख देंगे, हो गया। दूसरा चीज, कमी होगा तो 100 में घटा के लिखेंगे, वृद्धि होगा तो 100 में जोड़ के लिखेंगे। यहाँ कमी हो रहा है यानी कमी मतलब घटाव होता है, 100 में आप घटा दें 10 को, 100 में 10 घटाएंगे 90 हो गया, और यहाँ पर 100 हम मैंने बताया कि अपने मन से लिखना है। अब इसको हल कर देंगे दोस्तों तो यहाँ पर आ जाएगा आपका 50, यहाँ सॉरी अब ये नहीं कट रहा है, नहीं कट रहा है, तो यहाँ पर देखें 100 ऊपर में रह गया और हर में 9 आ गया। इसको डिवाइड करेंगे ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह पूर्णांक एक बटे नौ प्रतिशत आपका ये राइट आंसर हो गया। तो हमने क्या देखा दोस्तों कि कमी हो रहा हो तो घटा करके नीचे लिखा जाता है। कमी होने पर, कमी होने पर 100 में से घटाकर लिखना है। लेकिन यही वृद्धि होगा तो क्या करेंगे, 100 में वृद्धि यानी जोड़कर लिखना है, जोड़कर लिखना है। बस यही दो चीज ध्यान देना है कि कमी हो रहा है तो 100 में घटा करके हर में लिखेंगे, और यदि वृद्धि हो रहा है, जब मूल्य में वृद्धि कहेगा तो हर में 100 में से जोड़ देंगे, उसके बाद लिखेंगे। देखिए अगला प्रश्न को, यहाँ कहता है खाद्य तेलों में 25% की वृद्धि होने पर, यहाँ पर मूल्य में वृद्धि हो रही है मतलब प्लस हो रहा है, मूल्य में वृद्धि मतलब प्लस हो रहा है। होने पर एक गृहिणी को अपनी तेल की खपत कितने प्रतिशत कम करनी होगी? यहाँ पर तेल में कितना प्रतिशत की कमी कर देगी कि इस पर कोई खर्च ना बढ़े। मतलब दोस्तों, जो पहले तेल खरीद रहा था एक सौ रुपये में एक के जी, एक सौ रुपये में एक के जी, अब दाम बढ़ गया एक सौ पच्चीस रुपया लगता है एक के जी का, लेकिन आपके पास सौ रुपये ही है। आप सोच लिए हैं कि प्रत्येक माह हमको सौ रुपये ही खर्चा करना है, तब आप कम, अब तेल कम खरीदोगे ना, चूंकि दाम बढ़ गया है। तो यह यही चीज़ तो चीनी वाला ही है, जस्ट लाइक चीनी वाला है। जब चीनी वाला प्रश्न समझ गए तो इससे संबंधित दूसरा भी प्रश्न बना सकते हैं। क्या करना है, यहाँ पर मैं बताया था कि वृद्धि या कमी जो है इसको ऊपर में लिख देंगे। वृद्धि है तो लिख दिया। अब मैंने बताया था कि वृद्धि होने पर सौ में से जोड़ के लिखना है, सौ में से जोड़ के लिखना है, एक सौ और पच्चीस जोड़ देंगे, एक सौ पच्चीस हो गया, और यहाँ पर गुना कर दें, सौ से गुना कर दें, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस और पाँच बीस पच्चीस सौ, आंसर आपका आ गया बीस प्रतिशत की कमी करना होगा। बीस प्रतिशत की अब कमी करेगा तो उसका मद पर यानी इस मद पर कोई खर्च न बढ़ेगा न घटेगा। अगला और, और प्रश्न देख लेते हैं इसी तरह का। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा होगा तो लाइक करना नहीं भूलेंगे दोस्तों, इसे शेयर करें ताकि दूसरे लोग भी इस तरह के प्रश्नों को आसानी से समझ सकें। चलिए दूसरा प्रश्न यहाँ पर देख रहे हैं कि किसी वस्तु के भाव में 20% की वृद्धि होने पर उस वस्तु की खपत कितने प्रतिशत कम की जाए कि खर्च नहीं बढ़े। यानी जो आपके पास सौ रुपये पहले था अब भी वही सौ रुपये है, लेकिन दाम आपका अब जो पहले सौ रुपये में एक के जी मिलता था अब कर दिया एक सौ बीस रुपये दाम, तो आप सौ रुपये में कितना कम खरीदोगे, कितना कम खरीदोगे ये यहाँ पर पूछ रहा है। तो मैंने बताया था कि वृद्धि या कमी हो रहा है इसको ऊपर लिख देंगे, वृद्धि होने पर जोड़ के यहाँ पर लिखेंगे, सौ में जोड़ना है, जोड़ते कितना में है, सौ में जोड़ना है, सौ में जोड़ दिया और यहाँ पर सौ से गुना कर दें, एक जीरो एक जीरो छः आ गया, इसको तीन ये पचास, पचास बटे तीन आया प्रतिशत, इसको डिवाइड करें सोलह तीन अड़तालीस, ये आपका आंसर आया।
तो दोस्तों I hope आप समझ गए होंगे। यदि आपको इस तरह की और प्रश्न जिसे समझ में नहीं आ रहा हो, जिसका आप शॉर्ट ट्रिक्स चाहते हैं, आप शॉर्ट ट्रिक्स चाहते हैं, उसे कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजें। कमेंट बॉक्स आपका है, कमेंट बॉक्स को लिख करके भेजें। हम कमेंट्स, आपके कमेंट्स को पढ़ते हैं और उस तरह का ट्रिक्स हम बना करके आपको देंगे। दोस्तों मेरे चैनल पर यदि आप नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह के amazing tricks and tips, math का ट्रिक्स और टिप्स मिलता रहे, ताकि आप आसानी से अपनी तैयारी को फुलफिल कर सकें। दोस्तों लाइक करना नहीं भूलेंगे, आपका लाइक हमारा उत्साहवर्धन करता है। अपने दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलेंगे, अपने दोस्तों को शेयर करेंगे। जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।